सकते हैं नया कानून आया है नए नियम लागू हुए हैं सरकार कानून को इस मकसद से लेकर आए कि आक्सिडेंट को रोका जा सके लोगों को आगाउ किया जा सके लेकिन ड्राइवर्स इस कानून के सीधे तौर पर खिलाफ हैं पूरे देश प्रदेश में आप देख रहे हैं, प्रदर्शन शुरू हो चुका है, इस कानून के आने की बाद क्या हाल है प्रदेश में, आई एस खास पेशकर नए कानून पर क्यों मचा बवाल, बताएं एक हाल, कहां उग्र प्रदर्शन हुआ है, कहां पंपो पर भारी भ प्रदेश के अधिक तो प्रदेश के अधिक तो प्रदेश के अधिक तो की किलत अगर होती है और अलग-अलग जरूरी सामानों की किलत होती है तो इसके लिए कौन जुमेदार आखिर होगा क्योंकि सरकार से गोहार है तो सरकार के तरफ से अभी तक कोई भी जानकारी इस हर्ताल को लेकर या नए कानून को वापस देने को लेकर अभी तक साजा नहीं की गई है ये चार तस्वीर हम आपकी टीवी स्क्रींज पर दिखा रहे हैं और ये तस्वीरे मकसद इसका है कि आप ये समझ सके कि ना सिर्फ ड्रक ड्राइवर परिशान है इस नहीं कानून से बल्कि लोगों को सबसे जादा परिशानी हो रही है हाथसों के आकड़े भी आपने देखिया है और इन आकड़ों में कमी आ सके इसका प्रयास कानून व्यवस्ता की तरफ से किया जाना था और उसलिए शायद सरकार की तरफ से इतना कड़ा नियम कि अगर हेटन रन का मामला पाया जाता है तो आपको 10 लाक रुपे का जुर्माना भरना होगा 37-7 साल की कारवास की सजा आपको होगी तो पुराना कानून क्या था उसकी भी पॉइंट जब आपको बता रहे हैं सकती से जादा लोगों को अपने जान कड़ सता रहा है क्योंकि हेटन रन का मामला जब जब हुआ है या अगर कोई भी आक्सिडन होता है तो ड्राइवर को जम्यदार मानते हो सबसे पहले उसके साथ मारपीट की जाती है इसी पॉइंट को लेकर ट्रक ड्राइवर की तरफ से हर्ताल की जा रहे है कि जब भी दो बाहनों में टकर हो रहे हो भारी और मालवाहब बाहन को जिम्यदार ठेराय जाता है और ड्राइवर की घटना स्तल पर अगर हालत ठीक है तो मॉब लिंचिंग की जैसी जो घटनाएं वो सामने आती है और कई बार मारपीट ड्राइवर के साथ होती है दूसरी तरफ कानून सक्त होने के चलते ट्रक ड्राइवर्स की हर्ताल तो है जमीन इस तरफ पर खामयाजा भुगत रहे हैं आम लोग क्योंकि ना सिर्फ ट्रक और डंपर बलकि कुछ ऐसी जगा भी है 36 गड़ के कुछ इलाके ऐसे भी जहां बस अंचालोकों की तरफ से भी हर्ताल चुरू कर दी गए बस ड्राइवर्स भी हर्ताल पर चले गए हैं उनकी तरफ से भी कहा जा रहा है अगर किसी प्रकार के दु में रहें अभी बहुत बड़ी मुश्किल मधिप्रतेश चतीजगर में खास्तोर पर ऐसे जलों में जहां पर आम लोग जो है वो पब्लिक ट्रांस्पोर्ट के सहारी रहते हैं पुराने कानून के साथ ही जो नया परिवर्तन सामने आया है सकती और जाधा बढ़ती हुई सबसे पहले आपका रुक में कर रहे हुँ क्योंकि ना सिर्फ राजदानी बल्किया पूरे प्रदेश का हाल जरा बताइए एक जलक में कि क्या कुछ हो रहा है और आम लोग कैसे परिशान है आप किसी भी स्टीट या देश की लाइफ लाइफ राइन होता है क्योंकि दूध हो फल हो सब्जिया हो राशन का सामान हो या फिर अनाज हो अन हो इन सबको लोगों तक पहुँचाने उन मार्केट्स तक मोचाने का काम जो है वो ट्रक ड्राइवर्स ट्रक ओपरेटर्स के द्वारा ही किया जाता है और आज वही जब एक बड़ी देश पर आपी हरताल पर हैं तो ये सारी सुविदाएं जो हैं वो कहीं ना कहीं इससे प्रभावित हो रही हैं और ये भी अब त का जल्दी कोई सल्यूशन नहीं निकलातो और अगर इसी तरह ये से हरताल जारी रही तो आम लोग सीज़े तोर पर बहंगाई से भी अवंति का प्रभावित होंगे और परिशान होंगे क्योंकि अगर दूद और सबजियों की सप्लाइ कम होगी तो निश्य तोर पर उनके लिए बस ऑपरेटर्स जो हैं वो भी अब हरताल पर आ गए बोपाल के चारों से जो हाइवेज निकलते हैं वहां पर लामबंद तरीके से ट्रक ड्राइवर्स ने अपनी हरताल शुरू करती हो लंबी लंबी कतारे जो हैं ट्रकों की लगने लगी अगर ये चक्का जाम जारोप लगाएं कि वैसे ही हमसे बहुत वसीली होती है चाहिए पुलिस की हो और उपर से इतने कड़े प्रोधान ये हम कैसे बुक्तान कर पाएंगे और एक ड्राइवर बामुश्किल दस जार बारा जार उपे महीने का कमा पाता है वो ऐसे में नौकरी करेगा या किसे ड मितलेश की और अब रुक करेंगे इन दौर से मारे सा जुड़े हो हैं मितलेश पहले ड्राइवर्स का पक्ष भी बताइएगा क्यों इस कानून को वो नहीं मान रहे हैं क्यों इसे वापस लेने की मांग की जारे हैं इन दौर में आम जंता पर कितना असर अधिए अगर ड् मुझके नहीं होते हैं हाथ से जो है किसी कारण बस भी हो सकते हैं लेकिन जब से यह ही टेंडर का जो नया मामला है जो नया कानून बनाए हो काफी सकते हैं और कहना किसके बज़े से और भी ज्यादा विबाद होंगे कई बार ग्रामीर इस तितियों में या ग्रामीर जहां प्रावधान या कानून सी भी हमारे लिए तक सिमितने ही यह कानून तुमारे लिए हो सकता है। प्रस्वीर मैं आपको गीता भौन इसनित पेट्रोल प्रम के दिखा रहा हूं। पहली बार ऐसा हुआ है कि जो पब्लिक ट्रांस्पोर्ट बसे हैं उनहीं भी रोग दिया गया। पहली सहर के अंदर चलने वाली जो पब्लिक ट्रांस्पोर्ट की 400 बसे हैं। 500 बसों को बंद कर दिया गया और चार्टर से 163 बस जो इंदोर से भौपाल, खंडवा, खरगोल तमाम अलग-अलग सेरों जाती हैं। 563 बसों को जो AICTSL से चलती है, 563 बसे प्रभावित है, दूसरी जो सरकारी गवर्मेंट वाली जो बसे वो बंद है, प्राइबिट बसे बंद है, यात्री सबसे ज़्यादा इंदोर परसार हो रहे हैं। जब जशनी की तस्वीरे होनी चाहिए, जशनी की भीड देखिनी चाहिए, तब पेट्रोल डीजर को लेकर ये मारा मारी की तस्वीरे इंदोर से हम देख रहे हैं। इस बसे बसे पूरी तरह से बसों के पईये थवे हुए हैं। इस इलाके में जहां बसों की चहल पहल होती है, यात्रियों की चहल पहल होती है, आज महाँ सन्ना टचाया हुआ है दरसल, जो ड्राइवर से वो हीट एंड रन कानून का विरोत कर रहे हैं। का यही कहना है कि पहले ही ड्राइवरों के सामने सबसे बड़ी परिशानिया होती है। कानून का सकत होना उनकी और मुसीबते बढ़ाएगा और इससे परिशानिया खड़ी होगी। अब आपको बता दे कि जो हर्ताल हुई है उस हर्ताल की वज़े से आप देखेंगे कि अभी तो पेट्रोल पंपों पेट्रोल डीजल परियाप्त मात्रा में है। लेकिन अगर इसी तरह से ट्रकों के टेंकरों के पईये जाम रहते हैं तो आने वाले अर्तालिस घंटे में डीजल और पेट्रोल की भी किल्लत हो सकती है। अब इस हर्ताल के लंबे समय तक चलने से कहीं न कहीं ना सिर्फ यात्रियों की मुसाफिरों की परिशानिया बढ़ेगी बलकि आने वाले समय में डीजल पेट्रोल की किल्लत होगी इससे। अब देख सकते हैं कि मेरे पिशे इतनी बड़ी तंख्या में यह जो ड्राइवर है यह अपने वहानों के पईये ठामकर यहां प्रदर्फन कर रहे हैं और लगतर ना केवल बस ड्राइवर बलकि इसकूल बस के जो चालक है उन्होंने भी प्रदर्फन किया है और जिस तरह प्रदर्फन के दाइवर हमारे साथ हैं हम फूशेघें में पूर दार्फन है यह जो कानूर है वो बिल्कुल गलत है इसमें जाइवर लोग गारी चला ही नहीं पाएंगे अगर एक्सिडेंट होता है अगर जाइवर भगेगा नहीं उसको पब्लीक माँ जालेगा और भगना उसको अनिवाद हो जाएगा अगर उस्पिटल ले जाता है अगर कहीं कोई प इन से जाना चाहेंगे कि यह पुड़ा प्रदर्शन आप लोगों के अगर हमल पास दस लाक रुपय पैसा रेकी तक हम गाड़ी चला है कोई शर्टेंट है सरकार अगर रुपया प्रदर्शन के सरकार कि यह जब तक नहीं होगा हम लोग प्रदर्शन हो दूंस देख सकते हैं कि जो ड्राइवर है यूनियन संग है इनका जो प्रदर्शन है लगतर जारी है और आज लगभक सभी वहाहनों के जो पहिए हैं वो थमे हुए हैं जिसे कहीं ने कहीं लोगों को आवाक अमन में काफी प्रेसानियों के सामने करना पड़ रहा है और ये प्रेसानि लगवग दो तीन दीन और रहेगी ऐसा लग रहा है क्योंकि तीन दीनों को एल्टीमिटम डिये गitts लेके हर्थाल की बात है लेकिन जो यहाँ प्रदर्सन कारी है उनका कहना है कि जब तक यह कानून वापस नहीं लिये जाएगा तब से यह प्रदर्सन जारी रहेगा बड़ी बात प्रश्चान थे भी कि बहुत पहले से लिए एलान किया था कि हम हर्ताल करेंगे इसके बावजुद अभी तक सरकार के तरफ से कोई रिस्पॉंस नहीं आता है सीधे अब आपको जबलपूर ये चलते हैं आपको हमारे सेगी नजर आ रहे होगे पवन पटेल जोड़े हुए है पवन पेट्रोल पंप है शायद आपके पीछे यहाँ पर भी क्या लोगों को इसी बात का डर कि पेट्रोल क फत्म हो गया तो फिर उनका क्या होगा क्योंकि नौकरी धंदा व्यापार करने वाले लोग स्कूल को ले जाने वाले चात्र कामकाजी महिला ये तमाम लोगों के मन में यही डर है और इसी वजह से ये तस्वीर है आपको दिखाना चाहूंगा कि पैट्रोल पंपों में लो सक्ती बढ़ाई गई है जुरमाना बढ़ाए गया है सजा का प्रावदान बढ़ाए गया है और यह उस स्थिति में है कि जब एकसिडेंट होता है तो जैसे पहले एकसिडेंट होने के बाद में कानून की प्रोसीडिंग होती थी कोड में केस चलता तब ऐसा ही इस बार सचल कों जो अवी तक कहना रहा है वह यहीं है कि हमारे पास परयापत है लेकिन लोगों को आपम पूर्ति कर पाएंगे यह कहना मुश्किल है हमारे साथ लोग भी मौझूद है जानने की कोशिश करेंगे क्या वज़ा है इतनी भीड क्यों है क्या डर है इक इतनी प्योंने तहीं मिल धे लाई में certainly और उसल कहीं एगर पिकनिक बनाने जाना तो कैसे अभी थोड़ा सा एकदम हो गया, एकदम थोड़ा सा हो गया है, और यहाँ पेट्रोल पंप कर्मचारी से भी बात करने की कोशिश करेंगे, दादा इतनी भीड है, कैसे समाल रहे हैं? पेट्रोल पंप कर्मचारी भी बता रहे हैं कि टेंकर नहीं आ रहे हैं इसी वज़े से ये भीड मची हुई है बैराल अगर कानून की बात करें तो पहले कहा जाता था कि ड्राइवरों को साथ फून माफ है यानि ड्राइवर अगर कहीं एक्सिडेंट कर रहे हैं अंबिकापुर भी चलते हैं लोटूंगी में आपके पास शवन बताइएगा क्या कुछ हाला आते हैं कि यहाँ पर भी सड़कपर सन्नाटे प्राइवेट टांस्पोर्ट नजर नहीं आते हैं देखे आज सुबह से ही जो है चालक संग ने प्रोटेस्ट करना सुरू किया है और जो बसे हैं करीब 500 से अधिक बस जो जिले से संचालित होती थे अलग-अलग ब्लाक मुक्याले में जाते थे अलग राज में जाती थे उनके पहिया थम चुके हैं और हजारों की संख्या में आज सुबह 5 बजे से लेकर करीब 6 गंटे से अधिक वक्स जो चालक थे वो यहां पर परदर्सन कर रहे थे उग्र परदर्सन कर रहे थे और उनको समझाने के लिए तमाम प्रसास्तिक अधिकारी और पुलिस थे वो समझाईज दे रहे थे इसके बावजूद जो है वो परदर्सन करी जो हीटने मामले के नए कानून को लेकर लगतार ये बता रहे थे कि ये काला कानून है और जो चालक है उनके लिए ये खत्रा है गाएगी जिस तरह से हाथसे होते हैं वो कहीं बता करके नहीं आते और अगर हाथसे के बाद अगर हम व बढ़ी रकम है और ड्राइवरों का खाना था कि उनकी जो वेतन होता है वो महाज दस से लगता है श्रवन के हर जगा पुनर्विचान की जरुत होगी बहुत बहुत शुक्री आप तमाम सहयोगियां का ये ज्वानकारी पहुंचाने के लिए और आप देखें टॉप 20 खबरे कि अजय को बहुत बहुत एले खाना प्राइवरों कि ऑनकी जरुत है और प्राइवरों का ते की जरुत है जहुत है तो तोरे बहुत है जह है जो आप